लालच कभी कभी व्यक्ति को इतना अंधा बना देता है कि वह संबंधों की पराकाष्ठा भूल जाता है और संबंधों की पराकाष्ठा को भूलने के बाद सामाजिक ताने बाने भी छिन्न भिन्न हो जाते और इसमें वो अपराध कर बैठे। ऐसे ही अपराध की कहानी आज Madhya Pradesh से है कि किस तरह से तड़फा कर एक औरत की हत्या की जाती है और जो हत्या करने वाला हत्यारा होता है वो भी उसका रिश्तेदार हो। तो आइए जानते हैं कहानी में आगे किस तरह से क्या हुआ। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं आयुष आपका कहानी Storyaajabhi में आपका स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि Storyaajabhi के परिवार के सभी लोग स्वस्थ व सानंद होंगे। आज की कहानी Madhya Pradesh के Suhagpur के Rajendra Ward के रहने वाले Satyendra Sharma की दो बेटियों की है। उनकी दो बेटियां जिनका नाम Leena और Hema था। Hema 40 वर्ष की थी और Leena 38 साल की। Leena Sharma के पिता की मृत्यु काफी पहले हो चुकी। वहीं Leena की माँ भी दो बहनें थीं और Leena के नाना दो भाई थे और एक भाई का बेटा Pradeep Sharma था जो कांग्रेस का नेता था। Leena के नाना नानी की मृत्यु के बाद ननिहाल की संपत्ति का वारिस Leena की माँ और मौसी के नाम ही था और वही उस संपत्ति की मालिक थी। क्योंकि Leena के मौसा की बहुत पहले मृत्यु हो गई थी और उनकी कोई संतान न होने से उनकी देखभाल की जिम्मेदारी भी Leena ने ही संभाल रखी और इसी वजह से ननिहाल की 36 एकड़ जमीन की वारिस Leena और Hema ही अब बची हुई। और ये बात Leena के नाना के भाई के बेटे प्रदीप को बहुत ज्यादा सालती रहती थी कि आखिर ये दोनों क्यों वारिस हैं। अब वक्त बीतता गया, Hema की शादी कर्नाटक के बेंगलुरु में रहने वाले साइंटिस्ट से हो गई और दिल्ली में पढ़ी लिखी Leena अमेरिकी दूतावास में असिस्टेंट मैनेजर के पद पर कार्य करने लगी। दिल्ली के बसंत कुंज इलाके में Leena रहती थी और होशंगाबाद के Suhagpur के पास डूडा दे गांव में उसकी करोड़ों रुपए की पुश्तैनी जमीन, जिस पर पारंपरिक रूप से खेती होती थी और गांव में देखभाल के अभाव में करीब 10 एकड़ 41 डिसमिल जमीन पर Leena के मामा Pradeep Sharma, जो तत्कालीन ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष थे, ने कब्जा जमा रखा। अब पुश्तैनी जमीन की देखरेख करने वाले बटाईदार Leena को समय-समय पर फोन कर इसकी जानकारी दिया करते थे। बात 2016 अप्रैल महीने की है। दोनों बहनें Leena और Hema Suhagpur आई हुई थी। Leena ने अपनी बहन Hema से कहा, दीदी, प्रदीप मामा हर साल हमारी जमीन पर कब्जा बढ़ाते जा रहे हैं, कब्जा करते जा रहे हैं। यदि हमने इस बात पर ध्यान नहीं दिया तो पूरी जमीन हड़प लेंगे। हाँ, बात तो सही कह रही हो, मामा को तो ये लगता है कि अब हम गांव जाकर खेती करने से रहे और इसी बात का फायदा वो उठा रहे हैं। अब तुम्हारे जीजा जी को भी छुट्टी मिल नहीं रही है, तुम ही एक बार गांव घूम कर आ जाओ, Hema ने सलाह देते हुए कहा। Leena ने कहा, दीदी मैं जाकर मामा से इस संबंध में बात करती हूँ और जमीन की हदबंदी कराती हूँ, Leena ने कहा। और 20 अप्रैल को Leena ने Suhagpur तहसील में पटवारी और राजस्व निरीक्षक आरआई को जमीन की पैमाइश करने के लिए एक एप्लीकेशन दे दी। 24 अप्रैल को तहसील के पटवारी और रेवेन्यू इंस्पेक्टर ने जब खेत की पैमाइश की तो पता लगा 10 एकड़ 41 डिसमिल जमीन Pradeep Sharma ने अपने कब्जे में कर रखी। मौके पर ही पंचनामा बनाकर हदबंदी के लिए गड्ढे खोद दिए गए थे और निशान बनाए गए थे। Leena ने सीमांकन कराकर मामा के कब्जे से जमीन तो छुड़ा ली थी, लेकिन वो चाहती थी कि अपने कब्जे की जमीन पर तारबंदी करा दे ताकि उसका मामा प्रदीप दोबारा उस पर कब्जा न कर सके, ना ही कोई दूसरा व्यक्ति कब्जा कर सके। और तारबंदी कराने के लिए उसने प्रदीप कुशवाहा से बात की और 29 अप्रैल 2016 की सुबह 9 बजे Leena Suhagpur से ऑटो रिक्शा लेकर अपने निहाल डूडादेव गांव में प्रतापपुर साथ ही गंगाराम और तुलाराम के साथ मौके पर पहुंच गए। और इतना देखते ही कि Leena तारबंदी कराने के लिए अपने साथ तीन लोगों को लेकर के आई है, साथ ही सामान भी है। ये देख मामा प्रदीप ने उन्हें तारबंदी कराने से रोकते हुए कहा, Leena मैं भी अपनी जमीन की तारबंदी कराने वाला हूं और तुम परेशान मत हो, मैं दोनों की ही एक साथ करा दूंगा। जब Leena ने मामा की बात नहीं मानी तो Pradeep Sharma Leena के साथ आए कर्मचारियों को अपशब्द और भला बुरा कहने लगा। प्रताप कुशवाहा एवं गंगाराम और तुलाराम Pradeep Sharma के तेवर देखकर तारबंदी का सामान वहीं खेत पर रख देते हैं और इसके साथ ही प्रकाश के घर पर कुछ सामान छोड़कर वहां से भाग खड़े हो। 5 मई 2016 को Suhagpur पुलिस स्टेशन में Pradeep Sharma ने गुमशुदगी की एक सूचना दर्ज कराई। प्रदीप ने तत्कालीन टीआई राजेंद्र बर्मन को बताया कि 38 वर्ष की मेरी भांजी Leena Sharma दिल्ली में अमेरिकन एम्बेसी में असिस्टेंट मैनेजर के पद पर काम करती थी। Leena 28 अप्रैल 2016 को गांव डूडा दे मुझसे मिलने आई हुई और उसी दिन मुझसे मिलकर वो जबलपुर जाने को कहकर निकली थी। जब 29 अप्रैल को मैंने उसे कॉल किया तो उसका मोबाइल बंद आता रहा और मैं लगातार Leena के संपर्क में रहने की कोशिश कर रहा था, उससे संपर्क करना चाहता था, लेकिन अब तक उसकी कोई खोज खबर हमें नहीं मिली। मामला क्योंकि अमेरिकी दूतावास की कर्मचारी से जुड़ा हुआ था, लिहाजा टीआई राजेंद्र वर्मा ने Leena की गुमशुदगी के मामले को बड़े ही गंभीरता से लेते हुए गुमशुदगी रिपोर्ट दर्ज करने के बाद Leena के मोबाइल नंबर को ट्रेस करने की कोशिश की तो उस मोबाइल नंबर की लोकेशन पिपरिया मिली जाकर। Suhagpur पुलिस टीम ने पिपरिया जाकर लोकेशन ट्रेस कर एक युवक अमन वर्मा, जिसका नाम परिवर्तित किया गया है, के पास से Leena का मोबाइल जब्त कर लिया। जब अमन से पूछताछ की गई तो उसने पुलिस को बताया कि मुझे ये mobile Bhopal Itarsi Bina Vindhyachal express train में मिला था, मैंने इसे चुराया नहीं। पुलिस ने पिपरिया से मिले Leena के मोबाइल की जब कॉल डिटेल्स निकाली तो पहली बार पुलिस को कुछ अहम सुराग मिले, कॉल डिटेल्स मिले। आखिर पुलिस की ये लीड इतनी ही काफ़ी थी और आखिरी नंबर पर पुलिस ने जब फोन किया तो यह नंबर किसी ऑटो रिक्शा चालक का नंबर निकला। ऑटो वालों ने पुलिस को बताया कि उसने खुद अपने ऑटो से 29 अप्रैल को सुबह Leena शर्मा को डूडादेव गांव में खेत के पास छोड़ा था और Suhagpur पुलिस ने इस विरोधाभास को नोट किया कि 5 मई 2016 को उसके मामा Pradeep Sharma ने Suhagpur थाने में Leena के गायब होने की गुमशुदगी दर्ज कराई और उसमें 28 अप्रैल की सुबह 9 बजे से ही उसके लापता होने की बात कही गई थी, जबकि ऑटो चालक 29 अप्रैल को सुबह Leena को गांव छोड़कर आने की बात कह रहा था। ऐसे में पुलिस को शक हुआ कि आखिर Leena के मामा ने उसके गांव में आने को लेकर झूठ क्यों बोला और Pradeep Sharma की तरह ही उसके दो नौकर गोरेलाल और राजेंद्र कुमार बयान में भी विरोधाभास। यहीं से पुलिस का शक उसके मामा प्रदीप पर गहराने लगा, लेकिन पुलिस के पास कोई पुख्ता सबूत हाथ में नहीं था। Pradeep Sharma कांग्रेस का एक ताकतवर नेता था, इसलिए पुलिस उस पर बिना सबूतों के हाथ डालने से कतरा रही। Leena शर्मा की हत्या एक राज बनकर ही रह जाती अगर उसके दोस्त उसे ढूंढते नहीं। जब Leena शर्मा तयशुदा वक्त पर घर वापस नहीं लौटी और उसका मोबाइल बंद रहने लगा तो भोपाल में रह रही उसकी सहेली रितु शुक्ला ने उसकी गुमशुदगी की खबर पुलिस कंट्रोल रूम में दी। Leena की गुमशुदगी की रिपोर्ट न तो उसकी बहन Hema मिश्रा ने दर्ज कराई और न ही अन्य परिजनों ने। उसकी सहेली रितु शुक्ला क्लासमेट थी। इसके साथ ही उसके जो मित्र थे उन्होंने पुलिस और मीडिया तक Leena के गुम होने की खबरें व्हाट्सएप, फेसबुक, सोशल मीडिया पर जमकर चलाई और इसके सभी मित्रों ने सेव Leena नाम से एक कैंपेन भी चलाया, जिसे अच्छा खासा जनता का समर्थन मिल रहा था। Leena के दोस्त इस अभियान के जरिए पुलिस पर Leena की तलाश के लिए दबाव बना रहे। पुलिस पर इस मामले को सुलझाने का दबाव लगातार बढ़ता जा रहा था। राज्य में ही नहीं बल्कि नेशनल मीडिया ने भी Leena के लापता होने या उसकी हत्या की खबर प्रमुखता से छापी थी, लेकिन आरोपी Pradeep Sharma के राजनीतिक प्रभाव की वजह से कोई भी उसके खिलाफ न तो बयान देने को तैयार था, न ही पुलिस में कुछ बताने के लिए। एक तरफ पुलिस Leena शर्मा की तलाश में जुटी थी, वहीं भोपाल और दिल्ली से Leena के दोस्त पुलिस को लगातार फोन कर रहे थे। Leena के कुछ दोस्तों ने ही पुलिस को बताया कि Leena का अपने मामा के साथ जमीन का विवाद चल रहा है, हो सकता है कि Leena के गायब होने में उसके मामा का ही हाथ हो, लेकिन पुलिस के पास चूँकि कोई ठोस सबूत नहीं था, इसलिए वो प्रदीप को गिरफ्तार नहीं कर पा रही। उस समय होशंगाबाद के तत्कालीन एसपी आशुतोष सिंह ने इस मामले को बड़ी ही गंभीरता से लेते हुए Suhagpur पुलिस को Leena की खोज करने के निर्देश दिए। Suhagpur पुलिस ने जब Pradeep Sharma से संपर्क किया तो वो घबरा गया और पुलिस को गुमराह करने के इरादे से उसने भांजी के गुम होने की रिपोर्ट लिखा। देर से रिपोर्ट लिखाए जाने से Pradeep Sharma शक के दायरे में आ गया था और जमीन के झगड़े की बात भी सामने आ गई। तो पुलिस का शक यकीन में बदल चुका था कि एक झूठ ने पुलिस के काम को आसान कर दिया था और शायद उसको हत्यारों तक पहुंचा भी दिया था। पुलिस को जब ये बात मालूम पड़ती कि Leena शर्मा और उसके मामा प्रदीप के बीच तारबंदी को लेकर विवाद हुआ था और इसके बाद तारबंदी नहीं हुई तो Leena ने मामा से कहा सुनी भी की और तारबंदी करने वालों से पुलिस ने जब सख्ती से पूछताछ की तब उसकी हत्या का खुलासा हो गया। पुलिस ने Pradeep Sharma के दो नौकरों गोरेलाल और राजेंद्र को 13 मई 2016 की शाम पूछताछ के लिए उठाया तो उनसे अलग-अलग पूछताछ की। पहले तो वह भी पूरी घटना से लगभग अनजान होने का नाटक करते रहे, लेकिन जब पुलिस ने कड़ाई से पूछताछ करना शुरू की तो जल्द ही दोनों टूट गए। उन्होंने दो घंटे के अंदर पुलिस के सामने सारे राज उगल दिए। पुलिस को दोनों ने बताया कि मामा Pradeep Sharma ने ही Leena की हत्या को अंजाम दिया है, हम दोनों तो बस उसका सहयोग कर रहे थे। इसके बाद Suhagpur ब्लॉक कांग्रेस प्रमुख Pradeep Sharma भोपाल भाग गया। भोपाल पुलिस की मदद से प्रदीप को Suhagpur लौटने के लिए पुलिस ने मजबूर किया और बाद में उसे गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद प्रदीप ने इधर-उधर भागने की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने उसे हिरासत में ले लिया। तो उसने Leena के डूडा देवगांव पहुंचने से लेकर उसकी हत्या करने तक और शव को ठिकाने लगाने की पूरी कहानी पुलिस के सामने उगल दी। इस कहानी को जिसने भी सुना उसने कलयुगी कंस मामा प्रदीप की जी भर कर अपनी भड़ास निकाली, जमकर कोसा। 29 अप्रैल 2016 को जब Leena अपने साथ Suhagpur से ही तारबंदी का सामान लेकर प्रताप और दूसरे लोगों के साथ अपने खेत पर पहुंची तो तारबंदी करने को लेकर उसका मामा प्रदीप से विवाद इतना बढ़ा कि प्रदीप ने Leena के साथ आए लोगों को यह कहकर वहां से खदेड़ दिया कि ये हमारे आपस का मामला है, हम लोग निपटा लेंगे। Leena के साथ आए हुए लोगों के वहां से चले जाने के बाद Pradeep Sharma उसे अपने खेत पर बने घर पर लेकर गया। वहां पहुंचकर प्रदीप ने Leena के सर पर डंडे से हमला कर दिया। तभी प्रदीप के नौकर गोरेलाल व राजेंद्र ने उसके सिर पर पत्थरों से हमला कर दिया। सिर में गहरी चोट लगने से वो जमीन पर गिर पड़ी और थोड़ी देर तक तड़पने के बाद उसकी मृत्यु हो गई। Leena की मृत्यु के बाद प्रदीप ने दोनों नौकरों से कहा, जाओ जल्दी जाकर ट्रैक्टर ट्राली लेकर आओ, क्योंकि लाश को ठिकाने लगाना पड़ेगा। इतना सुनते ही नौकर बोले, जी मालिक अभी लाते, लेकिन अगर किसी ने देख लिया तो सीधे जेल जाएंगे।
गोरेलाल ने डर के मारे प्रदीप से कहा कि हुजूर, मेरे बीवी बच्चों का क्या होगा? राजेंद्र ने भी इसी तरह से कुछ आशंका व्यक्त की तो प्रदीप ने कहा, डरने की बात नहीं है, जो हुआ उसे भूल जाओ और लाश को ठिकाने लगाने में मेरी मदद करो। आज के बाद किसी से इस बात की चर्चा भी मत करना। Pradeep Sharma ने शर्मा दोनों को भरोसा दिलाते हुए कहा। Pradeep Sharma के कहने पर गोरेलाल और राजेंद्र कुछ ही देर में ट्रैक्टर ट्राली लेकर आ जाते। तीनों ने मिलकर Leena की लाश को ट्रैक्टर की ट्राली में रखा और उसके ऊपर कुछ घास फूस रख दिया। नौकरों के साथ सतपुड़ा टाइगर रिजर्व क्षेत्र के कामती के जंगल में पहुंच गए। वहां बरसाती नाले में सबसे पहले गोरेलाल और राजेंद्र ने गड्ढा खोदा और उस गड्ढे में नमक और यूरिया डाल दी। बाद में Leena के शरीर के कपड़े उतारकर उसे वहीं पर दफना दी। 14 मई 2016 को Pradeep Sharma की निशानदेही पर पुलिस ने और प्रशासन की टीम ने मौजूद रहकर नगर पालिका के कर्मचारियों के सहयोग से Leena की लाश निकाली। सौ पर मिले टैटू और ब्रेसलेट से Leena की बहन Hema शर्मा ने उसकी पहचान की। बाद में Leena शर्मा के सैंपल्स और Hema शर्मा का डीएनए भी मैच कराया गया। प्रदीप ने Leena के कपड़ों में मिले पर्स से वसीयतनामा निकालकर उसकी जीन्स, पैंट और पर्स को अपने घर के पीछे खेत की मेड़ पर जला दिया था, जबकि वसीयतनामे को अपने पास रख लिया था। 14 मई को जिस तरह की हालत में Leena का शव मिला था, उससे दुष्कर्म की आशंका भी जताई जा रही। इस वजह से तीन डॉक्टरों के पैनल ने पोस्टमार्टम किया। शव पंद्रह दिन पुराना होने की वजह से बुरी तरह सड़ चुका था। पुलिस को पोस्टमार्टम रिपोर्ट मिली तो डॉक्टरों ने सिर में गहरी चोट से फ्रैक्चर होना और उसी वजह से मृत्यु होने की बात लिखी थी। पोस्टमार्टम करते समय डॉक्टरों ने दुष्कर्म जैसी आशंका को देखते हुए वजाइनल स्लाइड भी तैयार किए थे। सभी नमूनों की जांच सागर की फॉरेंसिक लेबोरेटरीज में कराई गई थी। पोस्टमार्टम के बाद 15 मई 2016 को Leena की बहन Hema और बहनोई ने Suhagpur आकर Leena का अंतिम संस्कार किया। पुलिस की दिन भर हुई पूछताछ में प्रदीप ने कई राज उगले थे। उसने बताया कि Leena की मौत सिर में चोट लगने से नहीं बल्कि पत्थरों से कुचलने और गला दबाने से हुई और उसने ये कृत्य 2015 में आई अजय देवगन की फिल्म दृश्यम की कहानी को देखने के बाद इस तरह का कृत्य किया था। चूंकि इस मामले की कहानी फिल्म से मिलती जुलती हुई थी और Leena के हत्यारों ने भी उसमें दो सेलफोन में से एक को घटना स्थल से करीब 30 किलोमीटर दूर पिपरिया होशंगाबाद रेलवे स्टेशन पर फेंक दिया था ताकि पुलिस उसकी लोकेशन को लेकर भ्रमित बनी रहे। लेकिन इत्तेफाक से ये मोबाइल जिस यात्री को मिला, उसने सिम कार्ड फेंकने के बाद मोबाइल फोन अपने पास रख लिया। बाद में 5 मई को पिपरिया में एक व्यक्ति को ये सिम मिलता है तो उसने इसे दूसरे फोन सेट में डाला।
जब Leena के दोस्त का फोन कॉल आया तो उसने Leena के साथ कुछ गलत होने के बारे में उसे सतर्क कर दिया। इसी मोबाइल की कॉल डिटेल से पूरे मामले की कड़ियां जुड़ती चली गई और लापता होने के पंद्रहवें दिन पुलिस ने एसडीएम तहसीलदार की उपस्थिति में टीम ने गड्ढा खुदवाकर Leena की लाश को निकलवाया। प्रदीप ने पुलिस के सामने ये प्रदर्शित करने का बहुत प्रयास किया कि उसने उसकी सुरक्षा की थी, लेकिन उसके आदमियों ने Leena पर राड और पत्थरों से हमला किया था, क्योंकि Leena ने 29 अप्रैल 2016 को भूमि विवाद को लेकर उस पर हमला किया था, जिसके फलस्वरूप उसके कर्मचारियों ने उस पर हमला बोला था। लेकिन होशंगाबाद और नर्मदापुरम पुलिस की जांच से पता चला कि ये एक पूर्व नियोजित हत्या थी। Leena के प्रदीप पर हमला करने के कोई निशान नहीं मिले। जिस तरह से Leena के सामान को नष्ट कर दिया गया और उसके शरीर को कामती जंगल डूडा देव गांव से लगभग चार किलोमीटर दूर फेंक दिया गया और उसके सेल फोन को ट्रेन में फेंकने का प्रयास किया गया। इससे ये पता चलता है कि हत्या पूर्व नियोजित थी। इसके साथ ही हत्या के सबूत नष्ट करने के लिए शव को दफनाने से पहले उसके शरीर पर यूरिया और नमक छिड़कने जैसी हरकत इस ओर इशारा करती कि ये एक पूर्व नियोजित हत्या थी। Leena शर्मा की लाश काफी सड़ चुकी थी। उसकी पहचान कराने के लिए बहन Hema शर्मा का भोपाल में डीएनए टेस्ट करवाया गया। डीएनए रिपोर्ट से Leena के शव की पहचान हुई। हत्या के खुलासे के बाद Leena के मामा Pradeep Sharma, नौकर गोरेलाल राजेंद्र को हत्या के आरोप में Suhagpur पुलिस ने गिरफ्तार किया और कोर्ट में चालान पेश किया। वहां से तीनों को जेल भेज दिया गया था। Pradeep Sharma के परिवार के लोगों ने उसकी जमानत लेने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रखा था, जबकि Leena की तरफ से कोई भी पहल पैरवी नहीं हुई और यही वजह रही कि Pradeep Sharma के घरवाले कोर्ट कचहरी में पानी की तरह पैसा बहा रहे थे और उनकी कोशिशें कामयाब भी हो रही थी। एक साल के अंदर ही तीनों आरोपियों को कोर्ट से जमानत मिल गई। Leena की हत्या के नौ महीने बाद 22 फरवरी 2017 को Pradeep Sharma को कोर्ट ने जमानत दे दी थी। इस तरह 11 महीने बाद पहली अप्रैल 2017 को गोरेलाल और राजेंद्र को भी जमानत मिल गई और वो बाहर आ गए। 21 मार्च 2023 को Madhya Pradesh के नर्मदापुरम, पुराना नाम होशंगाबाद जिले के Suhagpur कोर्ट में सुबह से ही बहुत ज्यादा गहमा गहमी मची थी। कोर्ट परिसर में भारी पुलिस बल तैनात था। मीडिया, वकील के अलावा तमाम तमाशबाई भीड़ भी वहां इकट्ठी दिखाई दे रही। दरअसल इस दिन जिले के बहुचर्चित Leena शर्मा मर्डर केस का फैसला आने वाला था और फैसले के लिए दोपहर तीन बजे का समय तय किया गया था। Suhagpur के द्वितीय अपर सत्र न्यायाधीश संतोष सैनी की अदालत में दोनों पक्षों से जुड़े हुए लोग बेसब्री से जज साहब के आने का इंतजार कर रहे थे। कोर्ट Leena शर्मा की हत्या के आरोपी Pradeep Sharma, गोरेलाल और राजेंद्र भी कोर्ट रूम में अपने वकील के साथ उपस्थित। Leena शर्मा की तरफ से पैरवी कर रहे अपर लोक अभियोजक शंकरलाल मालवी अभी कोर्ट में पूरी तैयारी के साथ मौजूद थे और जैसे ही कोर्ट की घड़ी ने तीन बजे का अलार्म बजाया तो सभी चौकन्ने हो और कुछ ही क्षणों में मजिस्ट्रेट संतोष सैनी ने कोर्ट रूम में प्रवेश किया तो सभी अपने अपने स्थान पर खड़े हो गए। मजिस्ट्रेट ने सभी को अपने स्थान पर बैठने का निर्देश दिया और अपनी नजरें डायस पर रखे कागजों पर केंद्रित कर दी। इसके बाद ऑर्डर ऑर्डर जैसे ही अपर सत्र न्यायाधीश संतोष सैनी ने लकड़ी के हथौड़े से मेज पर ठोका तो सभी की निगाहें उनकी तरफ उठ गई। जज साहब ने अपना फैसला पढ़ना शुरू किया। तमाम गवाहों और सबूतों के मद्देनजर ये अदालत इस नतीजे पर पहुंचती है कि मृतका Leena के मामा प्रदीप ने अपनी भांजी की जमीन हड़पने के लिए अपने घरेलू नौकरों के साथ मिलकर उसकी हत्या की थी। Leena शर्मा की हत्या का दोषी पाते हुए हत्या एवं षड्यंत्र की धारा 302 में Pradeep Sharma पुत्र जुगल किशोर शर्मा उम्र तिरसठ वर्ष निवासी डूडा देव Suhagpur को दोषी मानते हुए आजीवन कारावास एवं एक लाख जुर्माने की सजा सुना दी। इसके साथ ही आईपीसी की धारा 201 लाश छिपाने में सात वर्ष की सजा एवं पाँच हजार रुपये जुर्माना, आईपीसी की धारा 404 मृत व्यक्ति की संपत्ति का बेईमानी से गबन करने के लिए सजा एवं पाँच हजार रुपये जुर्माना लगाती। वहीं इस केस में Pradeep Sharma का साथ देने वाले अन्य आरोपियों गोरेलाल पुत्र मंगलू उम्र बत्तीस साल निवासी सिटिया मोहाना और राजेंद्र कुमार पुत्र अरविंद उम्र 27 वर्ष निवासी डूडा देव को भी Leena की हत्या का दोषी करार देते हुए आजीवन कारावास एवं दस हजार रुपये जुर्माना धारा 120 बी आईपीसी के तहत साजिश रचने में आजीवन कारावास एवं दस हजार जुर्माने सहित धारा 201 में सात वर्ष की सजा एवं पचास हजार जुर्माने की सजा। चौसठ गवाहों की गवाही तथा भौतिक साक्ष्यों के आधार पर कोर्ट में Suhagpur कांग्रेस के पूर्व ब्लॉक अध्यक्ष Pradeep Sharma, उसके नौकर गोरेलाल बत्तीस वर्ष और राजेंद्र को आजीवन कारावास की सजा सुनाई और अपने 110 पन्ने के फैसले में दलील देते हुए कहा, वारदात जरूर निर्मम है, लेकिन उक्त परिस्थिति मृत्युदंड दिए जाने के लिए पर्याप्त नहीं है और ये अपराध पारंपरिक पारिवारिक संबंधों पर आधारित सामाजिक ताने बाने पर विपरीत प्रभाव डालने वाला है। Pradeep Sharma, गोरेलाल, राजेंद्र का कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं है और दोबारा ऐसे कोई अपराध करने की संभावना भी नहीं है। अभियुक्त समाज के लिए खतरा है और ऐसा भी प्रतीत होता है कि इस कारण यह केस विरल से विरलतम रेयरेस्ट ऑफ द रेयर की श्रेणी में नहीं आता है, जहां मृत्युदंड फांसी अपेक्षित। अपने फैसले में कोर्ट ने यह भी कहा, Leena शर्मा की भूमि को Pradeep Sharma ने अपने उपयोग के लिए रख लिया है। इसे Leena शर्मा के वैध उत्तराधिकारी को देने का आदेश भी ये अदालत करती है। फैसला सुनते ही शासकीय अपर लोक अभियोजक शंकरलाल मालवी के साथ Leena शर्मा के परिवार से जुड़े लोगों के चेहरे पर एक विजयी मुस्कान आ गई। सात साल के लंबे इंतजार के बाद आखिर कोर्ट के फैसले से उन्हें संतोष हो चुका था कि आखिर Leena के हत्यारों को सजा मिल ही गई। 21 मार्च 2023 को कोर्ट का फैसला आते ही कोर्ट रूम में मौजूद Suhagpur पुलिस ने Pradeep Sharma, गोरेलाल और राजेंद्र को गिरफ्तार कर लिया और उप जेल पिपरिया भेज दिया गया। जिस जमीन पर कब्जे के लिए Leena ने जान गंवाई थी, उस पर मामा प्रदीप का कब्जा आज भी कायम है। उस पर Pradeep Sharma के घर परिवार के लोग फसल उगा रहे हैं। Leena शर्मा की बहन Hema, जो अपने पति के साथ कर्नाटक के बेंगलुरु में रहती थी, वारदात के बाद वह इतनी डर गई थी कि कभी जमीन को पाने वो गांव नहीं आई। कहानी कोर्ट के फैसले और लोक अभियोजक शंकरलाल मालवी से बातचीत और मीडिया रिपोर्टों पर आधारित है। मिलते हैं अगली नई कहानी में, तब तक अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।